Welcome to study Wala। तो अब हम लोग देखेंगे कि आप लोग किस तरह से Nagpur University के एफिलेटेड कॉलेज में एमएससी के लिए एडमिशन ले सकते हो। तो मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि अगर आप लोगों को कैंपस में एडमिशन लेना है तो उसकी प्रोसेस अभी स्टार्ट होने की है। वहाँ पर ऐसा चल रहा है कि एंट्रेंस एग्जामिनेशन हो सकती है एमएससी के लिए। उसके बाद मैं आप लोग को ये भी क्लियर कर चुका हूँ प्रीवियस वीडियो में कि एफिलेटेड कॉलेज में किसी भी तरह की एंट्रेंस एग्जामिनेशन नहीं होने वाली है, तो आप लोग बीएससी के परसेंटेज के बेस में इजीली एमएससी कर सकते हो एफिलेटेड कॉलेजेस से। उसके बाद आज हम लोग अभी देखने वाले हैं कि DB science college में आप लोग किस तरह से एडमिशन ले सकते हो। तो उसका यहाँ पर एक हमारे पास नोटिफिकेशन है 2022 और 2023 के लिए। तो यहाँ पर आप लोग को ध्यान से इस वीडियो को देखना है और जैसा जैसा मैं बोल रहा हूँ वैसा वैसा आप लोग को इसको फॉलो करना है। तो 20 सात से लेके जो एडमिशन प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाएंगी। कहाँ पर होंगी तो आप लोगों को Nagpur University की ऑफिशियली वेबसाइट के ऊपर जाना है और अगर आपको वहाँ पर डायरेक्टली नहीं जाके आ रहा है तो इस लिंक में आप लोग जा सकते हो। Nagpur University की ऑफिशियल वेबसाइट के नीचे ही ये वेबसाइट आपको मिल जाएंगी या फिर आप लोग इसको डायरेक्टली कॉपी पेस्ट करके गूगल में पेस्ट कर सकते हो। उसके बाद 20 तारीख से यहाँ पर आप लोग को क्या करना है, अपना रजिस्ट्रेशन करना है, जो कि मैं आपको बता चुका हूँ कि किस तरह से आप लोग रजिस्ट्रेशन करोगे। उसके बाद आपको सबमिशन करना है application form at college level में, कॉलेज पोर्टल में, मतलब कॉलेज की वेबसाइट में आप लोग को जाना है 25 तारीख से लेके 8 तारीख के बीच में। वो आप लोग को जो वेबसाइट है वो यहाँ पर लिखा है W W W dot D B science dot O R G along with university registration form. ये प्रोसेस आप लोग तब करोगे जब आप लोग तब आप लोग Nagpur University की ऑफिशियली वेबसाइट में रजिस्ट्रेशन कर लोगे। वहाँ से आपको जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म मिलेगा उसके बाद की जो प्रोसेस है वो होंगी आप लोगों की DB science college D B science dot O R G के ऊपर। उसके बाद आप लोगों को सिंपली वेट करना है। किस चीज़ का वेट करना है? मेरिट लिस्ट और वेटिंग लिस्ट। मेरिट लिस्ट मतलब जो बच्चों का फर्स्ट राउंड में लग जाएगा वो, और वेटिंग लिस्ट जो अगले राउंड में लग सकता है उनके लिए। कब को करना है आप लोगों को? 9 अगस्त को करना है 3 बजे। ये कहाँ पर आएगा? ये वेबसाइट के ऊपर आ जाएगा। कौन सी वेबसाइट के ऊपर आएगा? ये DB साइंस के वेबसाइट के ऊपर आ जाएगा। उसके बाद जो फाइनलाइजेशन ऑफ मेरिट लिस्ट है, मगर मतलब इसका मतलब कि अगर आपका नंबर लगा है तो आप लोग एडमिशन आपको अगर कंफर्म करना है तो आप लोग किस तरह से कर सकते हो। आप लोगों को 10 अगस्त से लेके 11 अगस्त अप टू 3 पी एम, मतलब 3 बजे के पहले आप लोगों को कर लेना है 10 तारीख और 11 तारीख को। मैं आपको यहाँ पे स्ट्रिक्टली बता दे रहा हूँ, पिछली बार भी बच्चों ने यही गलती किए थे। अगर आपका फर्स्ट मेरिट लिस्ट पे नाम आता है तो आप लोगों को 10 और 11 तारीख को एडमिशन करना ही पड़ेगा DB science college जाकर, अदरवाइज़ आपका एडमिशन नहीं होगा और आप लोग अगले राउंड के लिए भी क्वालिफाइड नहीं रहोगे। आपका अगले राउंड में नंबर लगने का कोई चांस ही नहीं है, आप वहाँ से बाहर हो जाओगे। तो वो चीज़ को आप लोग को ध्यान रखना है। उसके बाद आप लोगों को अगली लिस्ट के लिए वेट करना है बारह आठ को जो कि आएंगी। उसके बाद DB science college में आप लोग physics, chemistry, botany, computer science और माइक्रोबायोलॉजी में एमएससी कर सकते हो। तो यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन है वो हम लोग देख लेते हैं। पहले आप लोगों को R T M N U की ऑफिशियली वेबसाइट पे जाना है और वेबसाइट में जाने के बाद आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर लेना है। बीस रुपये लगेंगे और जितने भी डॉक्यूमेंट्स वो मंगेंगे वो मैं आपको बता रहा हूँ कि ये मैंने इसकी कुछ वीडियोस में डिस्कस किया हूँ। मैं आपको लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाके आप लोग को देख लेना है कि किस तरीके से आप लोगों को digital university dot A S C के ऊपर रजिस्ट्रेशन करना है। उसके बाद separate application should be filled each subject on each college website. इसका मतलब ये है कि अगर आप लोगों को लगता है कि फिजिक्स में भी आपको फॉर्म डालना चाहिए, केमिस्ट्री में भी डालना चाहिए, कंप्यूटर साइंस में भी डालना चाहिए, तो आप लोग को अलग-अलग सब्जेक्ट के लिए अलग-अलग रजिस्ट्रेशन करना है DB साइंस की ऑफिशियली वेबसाइट के ऊपर। उसके बाद आप लोगों को यूनिवर्सिटी एप्लीकेशन को क्या करना है, during upload university application form during calling registration, okay. उसके बाद आप लोगों को मार्कशीट डालना है जो भी मंगेंगे यहाँ पर, B S C six sem, fifth sem, result जितना भी है। उसके बाद the student complete any professional course in, okay हाँ। उसके बाद the selected student पर merit list to finalize their admission to their prescribe time limit. वही जो मैं आपको बताया कि वो दस और ग्यारह तारीख को आपको एडमिशन कर लेना है अगर आप लोगों का नाम आता है फर्स्ट मेरिट लिस्ट के ऊपर। उसके बाद यहाँ पर लिखा है admission will not be finalize the required original document verified. वो यहाँ पर ये बोल रहे हैं कि अगर आप लोग ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स जो कि वो मांगेंगे वो नहीं दिखाओगे तो आप लोगों का जो एडमिशन है वो कंफर्म नहीं होगा। उसके बाद लिखा है other university student should apply with proper eligibility certificate. जो अदर यूनिवर्सिटी के बच्चे हैं उनको एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट ये क्या होता है इसकी वीडियो मैंने बता बना चुका हूँ, आई बटन में आप लोग जाके वहाँ से देख लेना। तो उनके लिए कंपलसरी एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट उनके पास होना चाहिए। उसके बाद merit list and waiting list displayed on the college website. आप लोगों को जितनी भी वेटिंग लिस्ट है, मेरिट लिस्ट है, ये कॉलेज की ऑफिशियली वेबसाइट के ऊपर मिल जाएगा। उसके बाद जो रिक्वायरमेंट डॉक्यूमेंट्स है, बीएससी की मार्कशीट, उसके बाद इलेवन ट्वेल्थ की मार्कशीट, आपकी TC, caste certificate, non creamy layer certificate, किसके लिए ओबीसी और एनटी स्टूडेंट्स के लिए कास्ट वैलिडिटी, एससी एसटी के लिए आधार कार्ड और नेशनलाइज पासपोर्ट, बैंक पासपोर्ट, ये चीज़ें आप लोगों को कंपलसरी है। उसके बाद अगर आप लोग को कोई प्रॉब्लम जाती है तो आप लोग इन सर्स को कॉल कर सकते हो, उनका नंबर यहाँ पे लिस्टेड है। उसके बाद आप लोगों को इंपॉर्टेंट लिंक्स यहाँ पर लिख के दिए। तो फाइनली क्या निकला इस वीडियो का पूरा सार, पहले आप लोगों को रजिस्ट्रेशन प्रोसेस करना है ऑफिशियली वेबसाइट के ऊपर, उसके बाद आप लोगों को कॉलेज की वेबसाइट पे आके करना है, किस तरह से करना है वो भी मैं आप लोगों को बता दूंगा इसकी अगली वीडियो में। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो और अगर अपडेटेड रहना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो इस वीडियो में इतना ही, अगली वीडियो हम लोग फिर मिलेंगे, जब तक के लिए गुड बाय।